नमस्कार दोस्तों, S N electrical academy के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, हम इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स की सिंबल की सीरीज चला रहे थे, जिसमें अब तक हम सेवन पार्टों में वीडियो अपलोड किया हुआ है। यदि आप उसको नहीं देखे हैं तो आप चैनल पे जा कर के प्लेलिस्ट जो बनी हुई है इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स सिंबल के नाम से, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो दोस्तों, ये वीडियो उन स्टूडेंट के लिए इम्पोर्टेंट होगी जो स्टूडेंट आईटीआई फर्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर के स्टूडेंट है और साथ ही साथ कंपटीशन एग्ज़ाम की जो तैयारी करने वाले स्टूडेंट हैं आईटीआई लेवल के, जैसे UPPCL, UPPCL TG2, UPRVUNL, इस तरीके के जो भी कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी करने वाले स्टूडेंट हैं, उन स्टूडेंट के लिए भी ये वीडियो काफ़ी इम्पोर्टेंट होगी, क्योंकि ये देखा गया है कि उनके कंपटीशन एग्ज़ाम में भी इस सिंबल से क्वेश्चन रहते हैं। और फिलहाल में राजस्थान टेक्निकल हेल्पर की वैकेंसी आई हुई है, उसमें भी इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स से सिंबल देखे जाते हैं उनके एग्ज़ाम में, तो वो स्टूडेंट भी इस सिंबल को अच्छे से देखेंगे और समझेंगे। यदि किसी स्टूडेंट को किसी सिंबल्स पे डाउट हो जाता है तो हमें कमेंट कर सकते हैं, हम उसका रिप्लाई ज़रूर देंगे। और दोस्तों, साथ ही साथ आपसे निवेदन रहेगा कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, और यदि आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो आइए दोस्तों, आज के हम सिंबल को देखते हैं। तो इसमें जो आज का जो सिंबल है, ये सिंबल है। इसमें आप देख रहे होंगे कि ये आर्मेचर का सिंबल दिया हुआ है और यहाँ पे एक बाइंडिंग लगाई गई है। इस बाइंडिंग को सीरीज फील्ड वाइंडिंग कहते हैं। क्यों? क्योंकि ये आर्मेचर हुआ और इसके अंदर लिखा है मोटर, तो ये मोटर हो गई, लेकिन ये आर्मेचर के समानांतर में सीरीज वाइंडिंग आ गई है, अर्थात ये मोटर है और मोटर में भी ये सीरीज मोटर है। तो यहाँ जो सिंबल ये दिखाई दे रहा है ये सीरीज मोटर का है, जो कि टेन नंबर में लिखा है सीरीज मोटर। कुछ इसमें एक्स्ट्रा फैक्ट में बता दें, सीरीज मोटर में सीरीज फील्ड वाइंडिंग जो होती है वो मोटे तार की और कम टर्न की होती है, जिससे इसका रेजिस्टेंस शंट फील्ड के मुकाबले इसका रेजिस्टेंस कम होता है। और कनेक्शन में आप देखेंगे तो इसका कनेक्शन जो होगा सीरीज मोटर का, वो आर्मेचर के ठीक समानांतर में सीरीज फील्ड वाइंडिंग होगी। और सीरीज फील्ड वाइंडिंग को हम रिप्रेजेंट करते हैं डी वन डी टू से और आर्मेचर वाइंडिंग को ए वन ए टू से रिप्रेजेंट करते हैं। नेक्स्ट जो सिंबल दिया हुआ है ये सिंबल, इसमें आप ध्यान से देखेंगे तो इस आर्मेचर के अंदर में जी लिखा है, अर्थात ये जनरेटर है, और इसके ठीक पैरेलल में, इस, इस आर्मेचर के ठीक पैरेलल में एक वाइंडिंग लगाई गई है। इस वाइंडिंग को कहते हैं हम शंट फील्ड वाइंडिंग, और इस शंट फील्ड वाइंडिंग को ई वन ई टू से प्रेजेंट करते हैं। अर्थात इस कनेक्शन पे आप जाएंगे तो देखेंगे कि आर्मेचर के ठीक समानांतर में ये शंट फील्ड वाइंडिंग लगाई गई है, अर्थात ये कंफर्म हो गया कि ये शंट है, लेकिन ये मोटर है कि जनरेटर है, इस बात को चेक करने के लिए इसके आर्मेचर वाले हिस्से में आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ जी लिखा गया है, अर्थात ये जनरेटर हुआ। अर्थात ये पूरा जो सिंबल कनेक्शन हुआ इसको हम कहेंगे शंट जनरेटर, जो कि 11 नंबर में लिखा हुआ है शंट जनरेटर। इसलिए ये जो सिंबल है ये शंट जनरेटर का है। नेक्स्ट जो सिंबल ये दिया हुआ है, ये आर्मेचर दिया हुआ है और जनरेटर है, और इसके अलग से एक वाइंडिंग लगाई गई है, और ये जो वाइंडिंग है इस आर्मेचर से कनेक्ट नहीं है, मतलब वो सेपरेटली है, मतलब कि वो उससे अलग है। तो ये जो होता है ना, ये सेपरेटली एक्साइटेड जनरेटर होता है, मतलब कि इसमें इसके पोल जो होते हैं वो सेल्फ एक्साइटेड नहीं होते, उसको एक्साइटेड करने के लिए बाहर से डीसी सप्लाई की ज़रूरत पड़ती है। तो ये जो सिंबल है सेपरेटली एक्साइटेशन जनरेटर का है, जो कि यहाँ दिया हुआ है, तो ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट जो सिंबल है ये सिंबल है, इस सिंबल में आप देखेंगे तो ये आर्मेचर का कनेक्शन हो जाएगा और आर्मेचर के ठीक समानांतर में एक बाइंडिंग लगाई गई, जिस बाइंडिंग को कहते हैं शंट फील्ड वाइंडिंग। क्योंकि शंट फील्ड वाइंडिंग का कनेक्शन जब आएगा ना तो वो आर्मेचर के ठीक समानांतर में आएगा, और शंट फील्ड वाइंडिंग को हम डिनोट करते हैं ई वन ई टू से। और इसके अंदर जो लिखा गया है एम, अर्थात ये मोटर है, तो यहाँ से कंफर्म हो गया इस कनेक्शन से कि ये जो मोटर है ये शंट मोटर का सिंबल है, अर्थात ये जो सिंबल है ये शंट मोटर का है। नेक्स्ट जो है सिंबल, ये सिंबल है। इसमें आप ध्यान से देखेंगे तो इस आर्मेचर के अंदर में जी लिखा है, अर्थात ये जनरेटर है, और इसके ठीक आर्मेचर के समानांतर में ये एक वाइंडिंग हो गई, अर्थात ये वाइंडिंग शंट फील्ड वाइंडिंग होगी, और इन दोनों वाइंडिंग के सीरीज में एक वाइंडिंग लगा दी गई, अर्थात ये सीरीज वाइंडिंग हो गई। तो जिस आर्मेचर के साथ अगर शंट फील्ड वाइंडिंग हो उसके पैरेलल में और आर्मेचर के ठीक सीरीज में सीरीज फील्ड वाइंडिंग हो, तो ये जो कॉम्बिनेशन होता है ये कंपाउंड का होता है। चूंकि आप आर्मेचर के अंदर में देखेंगे तो जी लिखा हुआ है, अर्थात ये कंपाउंड है और ये जनरेटर है, जो कि यहाँ कंपाउंड जनरेटर लिखा हुआ है। तो कंपाउंड जनरेटर का जो सिंबल हुआ ये सिंबल हुआ। नेक्स्ट जो सिंबल ये है ठीक वही सिंबल है। इसमें आप ध्यान से देखेंगे तो आर्मेचर के अंदर में लिखा है एम, अर्थात ये जो हुआ मोटर का हुआ, और इस आर्मेचर के ठीक समानांतर में ये शंट फील्ड वाइंडिंग लगा दी गई और इसके सीरीज में ये सीरीज फील्ड वाइंडिंग लगा दी गई। तो जिस आर्मेचर के साथ शंट फील्ड वाइंडिंग और सीरीज फील्ड वाइंडिंग दोनों कॉम्बिनेशन हो तो वो कंपाउंड में जाता है। चूँकि इसके आर्मेचर में एम लिखा है तो मोटर हो जाएगा, और ये पूरा कॉम्बिनेशन जो कहलाएगा वो कंपाउंड मोटर का कहलाएगा, इसलिए ये कंपाउंड मोटर का सिंबल होगा। नेक्स्ट जो है सिंबल, ये सिंबल है और ये वेरी वेरी मोस्ट को सिंबल है। इस सिंबल को आप क्या कहते हैं? तो ये जो सिंबल है ब्रश है या कम्यूटेटर है, जो कि डीसी मशीनों में कम्यूटेटर लगाया जाता है। कम्यूटेटर का काम होता है, अगर उसके कम्यूटेटर के इनपुट साइड में अगर एसी देंगे तो ये आउटपुट में डीसी देगा, अगर इसके इनपुट में हम डीसी देंगे तो इसके आउटपुट में हम एसी पाएंगे। ये कम्यूटेटर का फंक्शन होता है। तो ये जो सिंबल आप देख रहे हैं ये सिंबल जो है ब्रश है या कम्यूटेटर है, जो कि यहाँ लिखा गया है। नेक्स्ट जो ऑप्शन है ये, ये जो सिंबल आप देख रहे हैं ये सिंबल ऐसे किया है और ये ऐसे किया है, और इसके नीचे ये तो कंफर्म हो गया कि ये जनरेटर है, और जनरेटर में भी ये, ये एसी है कि डीसी है। तो यहाँ सिंबल आप देख रहे होंगे कि ऐसे दिया हुआ है, साइन वेव में दिया हुआ है।
अर्थात ये जो सिंबल होता है ये एसी का होता है, अर्थात ये एसी जनरेटर है। अगर यही सिंबल ऐसे करके जी करके ये ऐसे लाइन करता तो ये डीसी जनरेटर होता। फिलहाल इसको यहाँ पूछा है तो ये जो होगा एसी जनरेटर होगा, जो कि यहाँ लिखा गया, अर्थात ये एसी जनरेटर का सिंबल है। नेक्स्ट जो सिंबल है ये सिंबल है, ये सिंबल है और ये भी सिंबल है। ये दोनों सिंबल जो है सिंगल फेज अल्टरनेटर का है। सिंगल फेज अल्टरनेटर का मतलब हुआ कि ये हुआ और अल्टरनेटर है तो अल्टरनेटर के द्वारा जो करंट पैदा या वोल्टेज पैदा होती है वो एसी होती है और एसी को हम ऐसे डिनोट करते हैं, अर्थात ये सिंगल फेज अल्टरनेटर है तो इस अल्टरनेटर को इस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं और या इस तरीके से इसको प्रदर्शित कर सकते हैं, दोनों तरीके से। अगर इस डीसी की बात रहती तो डीसी में केवल ऐसे लाइन आती है। नेक्स्ट जो सिंबल है ये सिंबल है। इस सिंबल में आप ध्यान से देखेंगे तो ठीक सिंगल फेज का ही अल्टरनेटर जैसा इसका सिंबल आएगा, लेकिन ये जो है इस पर कनेक्शन में तीन फेज लगाए गए हैं, अर्थात ये जो है थ्री फेज अल्टरनेटर का है जो कि यहाँ दिया हुआ है। ये जो सिंबल हुआ थ्री फेज अल्टरनेटर का हुआ। और याद रखिएगा अल्टरनेटर के द्वारा, अल्टरनेटर के द्वारा जो एनर्जी पैदा होती है वो सदैव एसी ही होती है। नेक्स्ट जो सिंबल है ये सिंबल है और ये आज का अंतिम सिंबल होगा। इसमें दिया है कि ये ऐसे ऐसे और ये ऐसे, ये किसका सिंबल है। दूसरा इसका जो है इसके अंदर एम एस लिखा रहता है, तो ये किसका सिंबल है। ये जो सिंबल है सिंक्रोनस मोटर का है। ये सिंबल इसको इतना प्रेजेंट करिए तो भी सिंक्रोनस मोटर है, या इतने को प्रेजेंट करिए तो भी सिंक्रोनस मोटर है, जो कि सिंक्रोनस मोटर है। सिंक्रोनस मोटर का हम यूज किसी भी उपकरण का यदि पावर फैक्टर सुधारना हो या किसी लाइन का पावर फैक्टर सुधारना हो, जिसका पावर फैक्टर सुधारना हो, उसके समानांतर में लगा करके उसका पावर फैक्टर सुधारने में सिंक्रोनस मोटर का प्रयोग किया जाता है। और सिंक्रोनस मोटर एक ऐसी मशीन है जो सेल्फ एक्साइटेड, सेल्फ स्टार्ट नहीं होती।
और इस मोटर की ये भी विशेषता होती है कि ये डबल एक्साइटेड मोटर होती है, अर्थात इसके रोटर और स्टेटर दोनों को सप्लाई दिया जाता है, अर्थात इसीलिए सिंक्रोनस मोटर को डबल एक्साइटेड मोटर भी कहते हैं। तो दोस्तों, इस सिंबलों को आप अच्छे से देखिएगा, समझिएगा, फिर भी किसी सिंबल पे आपको डाउट हो जाएगा तो हमें कमेंट कीजिएगा, हम ज़रूर उसका रिप्लाई देंगे। और दोस्तों, साथ ही साथ आपसे निवेदन रहेगा कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और यदि आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो इस वीडियो में बस इतना ही, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।